तो गाइस आज जो है हम लोग Technical Analysis को समझेंगे, बहुत ही शॉर्टकट में समझेंगे, थोड़ी वीडियो लंबी होगी क्योंकि इसमें टॉपिक्स बहुत सारे हैं और बहुत ही you know आप कह सकते हो कि बहुत ही छोटे तरीके से हम लोग चीज़ों को समझेंगे, ठीक है, या आप कह लो लूज सेंस में हम लोग बातें करेंगे। इस वीडियो का मेन एम ये है कि जो Technical Analysis, ये जो दो वर्ड हैं, इनका हमें पूरा मतलब समझना है कि होता क्या है। और ये जो सीरीज़ है ये मेन टेक्निकल इंडिकेटर्स की है, ये जो सीरीज़ है हम लोग की ये टेक्निकल इंडिकेटर्स की है। तो टेक्निकल इंडिकेटर्स जानने से पहले मैंने सोचा कि थोड़ा सा पहले हम लोग जान लें Technical Analysis होता क्या है, ठीक है। तो welcome to StockInsider101। अब, अ, जो ये Technical Analysis वर्ड है इसको समझने का सबसे बढ़िया तरीका तो ये है कि जो मार्केट होता है, फाइनेंशियल मार्केट, ठीक है, जो हमारा फाइनेंशियल मार्केट है, ये फाइनेंशियल मार्केट में हमारे फाइनेंशियल या आप बोलो एसेट्स होते हैं, ठीक है, हम सब जानते हैं फाइनेंशियल मार्केट में क्या होते हैं, एसेट्स होते हैं, एसेट्स। अब जो हमारे एसेट है, एसेट मतलब अब क्या हुआ, तो देखो एसेट जो वर्ड है ये अगर आप जनरल टर्म्स में समझो तो आप कह सकते हो कि कोई भी एक यूजफुल और वैल्यूएबल थिंग, जैसे आपका घर हो गया, आपकी जम-, ज़मीन हो गई, आपके पास कोई स्टॉक है, शेयर, आ, आपके पास कोई बॉन्ड्स हैं, तो वो सब क्या हो गए, एसेट हो गए। एसेट्स बेसिकली वो चीज़ हो गए जो कि यूजफुल हो, वैल्यूएबल हो और एक इकोनॉमिक रिसोर्स हो। इकोनॉमिक रिसोर्स मतलब क्या कि ये आपको फ्यूचर में कुछ कैश फ्लोज इनका हो। तो बहुत से टाइप्स के होते हैं, फिक्स्ड होते हैं, करंट होते हैं, बट हमारा ये पॉइंट नहीं है। आप बस ये समझ लो कि एसेट कोई बहुत ही यूजफुल चीज़ हो गई। अब फाइनेंशियल मार्केट में जो सारा गेम होता है वो इन्हीं एसेट्स का होता है। जो भी मार्केट है हमारे पास उसमें इन एसेट्स को खरीदा जाता है, रखा जाता है, उससे जो इकोनॉमिक रिसोर्स आती हैं, ठीक है, उससे फ़ायदा उठाया जाता है, या इन एसेट्स को जब खरीदते हैं तो इन एसेट्स की वैल्यू जो है फ्यूचर में बढ़े, ये मेन एम होता है। जैसे आपने कहीं पे लैंड लिया कोई, तो आप लैंड जो ले रहे हो तो आप क्या सोच के लैंड ले रहे हो कि फ्यूचर में इस लैंड की, ये जो ज़मीन है, इसकी वैल्यू क्या हो, बढ़े कि घटे। जाहिर सी बात है आप चाहोगे कि उस लैंड की वैल्यू बढ़े। आपने कोई कंपनी के स्टॉक लिया है, ठीक है, तो जब आप कंपनी का कोई स्टॉक लेते हो, देखो स्टॉक या शेयर दोनों अलग चीज़ है, बट आप सेम भी उसको मान सकते हो। शेयर बेसिकली एक कंपनी की ओनरशिप हो गई, ओनरशिप की एक यूनिट को हम शेयर बोलते हैं। स्टॉक होता है कि जैसे अगर आप एक इंसान हो, आपके पास पाँच कंपनी के शेयर्स हैं, तो ये पूरा आपका स्टॉक हो गया।
बट लोग इसको सेम ही लेके चलते हैं तो हम भी सेम ही लेके चलेंगे, ठीक है। कि शेयर बेसिकली जैसे करेंसी में एक रुपया होता है, यूनिट होती है, उसी तरीके से किसी भी कंपनी के ओनरशिप का एक यूनिट जो होता है वो वन शेयर होता है, और वही बहुत सारे शेयर स्टॉक्स हमारे बना देते हैं। तो हमारे लैंड हो चाहे स्टॉक या शेयर हो, हम कभी भी उनको बाई करते हैं तो हमारा मेन एम ये होता है कि फ्यूचर में इनकी वैल्यू क्या हो, इंक्रीज हो, यानी कि इनकी मार्केट वैल्यू कहना ज़्यादा अच्छा रहेगा, इंक्रीज हो। अब मार्केट वैल्यू क्या होता है, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होता है, वो सब हम लोग आगे देखेंगे। अभी बस ये मार्केट वैल्यू मत समझो कि मार्केट में उसकी प्रेजेंट वैल्यू जो है, हम चाहेंगे कि फ्यूचर में वो वैल्यू क्या हो, इंक्रीज हो। इसको हम लोग मार्केट मार्केट वैल्यू बोलेंगे और मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है वो इंक्रीज करना चाहिए हमारे स्टॉक, हमारी कंपनी का। अब जाहिर सी बात है कंपनी का अगर market value, market capitalisation increase करेगा तो उसके शेयर का दाम भी इंक्रीज करेगा। यही हमारा मेन एम होता है किसी भी एसेट का। अगर हमने करेंसी में हम ट्रेड कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है करेंसी में हम रिलेटिव रिलेटिवली ट्रेड करते हैं। जैसे कि हम लोग जे पी सॉरी जैसे ग्रेट ब्रिटिश पौंड है, इसको हम यूएसडी के साथ ट्रेड कर रहे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ग्रेट ब्रिटिश पौंड जो है हम चाहेंगे ये स्ट्रांग हो फ्यूचर में, स्ट्रांग हो फ्यूचर में रिलेटिव टू यूएस डॉलर, ये हमारा एम रहेगा। तो हर जगह गेम यही होता है कि हम चाहते हैं कि हमारे कम, हमारा जो भी एसेट है उसकी वैल्यू क्या हो, इंक्रीज हो, उससे जो हमें इकोनॉमिक रिसोर्स मिल रहा है वो इंक्रीज हो, यानी कि जो कैश फ्लोज फ्यूचर में आ रहे हैं वो भी इंक्रीज हो। जैसे कंपनी का हमने शेयर खरीदा तो ये डिविडेंड दे रहा है, तो हम चाहेंगे कि ये जो डिविडेंड हमें मिला है ये इंक्रीज हो फ्यूचर में। अब एट द एंड देखो बहुत ही डिटेल्ड कॉन्सेप्ट होता है ये सब, हम लोग जब फंडामेंटल एनालिसिस की सीरीज पढ़ेंगे उसमें समझेंगे कि डिविडेंड का जनरली कोई मतलब है नहीं। डिविडेंड कंपनी दे चाहे नहीं दे, अगर नहीं देगा तो वो उसी कंपनी में इन्वेस्ट करेगा जिससे कंपनी फिर प्रॉस्पर करेगी, आगे बढ़ेगी, तो एट द एंड उसके शेयर की वैल्यू उतनी बढ़ेगी। तो डिविडेंड का बहुत से लोग बोलते हैं, बहुत से इकोनॉमिस्ट बोलते हैं कि कोई मतलब ही नहीं है, डिविडेंड डिस्कशन का पार्ट ही नहीं है। बट जो भी है वो सब अलग बात है। हमारा जो मेन एम अभी ये है कि हम ये समझ गए कि जो हमारा एसेट होता है वो क्या होता है, और फाइनेंशियल मार्केट में हम इन एसेट्स को बाय और सेल करते हैं, और हम चाहते हैं कि इन एसेट्स की वैल्यू इंक्रीज हो फ्यूचर में, इनसे जो इकोनॉमिक जो इनकी वैल्यू है और जो कैश फ्लोज है वो इंक्रीज हो। ये हमारा होता है मेन एम किसी भी फाइनेंशियल मार्केट में। हम जो इतना पढ़ाई लिखाई फाइनेंस की करते हैं, एमबीए, बहुत सी चीज़ें जो हम करते हैं, एट द एंड सबका एम यही होता है कि आप वैसे एसेट्स को सेलेक्ट करो जिनकी फ्यूचर वैल्यू जो है वो इंक्रीज करे। यही हमारा मेन एम होता है। और इसी एसेट्स को जो आपने सेलेक्ट किया है उनकी फ्यूचर वैल्यू इंक्रीज होगी कि नहीं होगी, वो हमारा होता है एनालिसिस।